नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गिरिजा मोथा और मैं आप सबका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल Jio Healthy Raho Wealthy में। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया है तो उसे सब्सक्राइब कर दीजिए और आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो उनको लाइक कीजिए, उन पर कमेंट कीजिए और उनको शेयर भी कीजिए। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि कैसे हम अपनी स्किन को हेल्दी बना सकते हैं, कैसे उसको सुंदर बना सकते हैं, कैसे हम अपने हाथ पैरों की देखभाल कर सकते हैं। अभी जैसे सर्दियों का मौसम आ रहा है तो काफ़ी लोगों को हाथ पैर फटने की प्रॉब्लम होती है, तो कैसे हम उसको सॉल्व कर सकते हैं, आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपनी स्किन को कैसे हेल्दी और सुंदर बना सकते हैं। आंवले के चूर्ण का उपटन शरीर पर लगाने से त्वचा साफ, स्वच्छ और मुलायम होती है। स्नान से पूर्व एक गिलास पानी में दो चम्मच शहद तथा एक नींबू का रस घोलकर चेहरे और शरीर पर लगाकर कुछ देर के लिए छोड़ दें। इसके बाद स्नान करें। इससे त्वचा की स्निग्धता और चमक बढ़ती है तथा जो स्किन प्रॉब्लम्स होती है वो भी दूर होती है। जौ, बाजरा और चने का आटा, इन सबको एक एक चम्मच ले लीजिए और इसमें एक चम्मच नींबू का रस और एक चम्मच हल्दी का चूर्ण मिला लीजिए। अब इसमें जैतून का तेल इतना लें कि ये गाढ़ा उबटन बन जाए। इस उबटन को चेहरे पर लगाएं या शरीर में, इससे त्वचा साफ और सुंदर बनती है। पूरे शरीर पर लगाना हो तो सभी चीज़ों की मात्रा उस अकॉर्डिंग बढ़ा देनी चाहिए। त्वचा को निरोगी रखने के लिए पानी में नींबू का रस मिलाकर स्नान करना चाहिए। पानी में नींबू का रस तथा शहद मिलाकर नियमित पीने से रक्त साफ होता है और स्किन की डिजीज नहीं होती है। हालांकि सांवली त्वचा जो होती है उसको एकदम से गोरा बनाने के लिए तो कोई एकदम से ऐसा नुस्खा नहीं है, परंतु जो चाहते हैं कि उनकी स्किन साफ हो और ग्लो करे, उन्हें कोई भी उपचार अपनाने से पहले अपने आहार विहार ठीक करना चाहिए। क्योंकि अगर आपको है ना कॉन्स्टिपेशन है या आपको जो लेडीज़ हैं उनको इर्रेगुलर पीरियड पीरियडिक प्रॉब्लम है या और कोई प्रॉब्लम है, तो इन सब चीज़ों से उनको बचना चाहिए। इतने उपाय के बाद 25 ग्राम सौंफ और 25 ग्राम कच्चा नारियल दिन में एक बार सवेरे या भोजन के बाद खूब चबा चबा कर नियमित आप छः महीने तक खाइए। इससे त्वचा में निखार आता है और त्वचा का रंग एकदम उजला होता है। अगर जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं वो पूरे प्रेगनेंसी में ये इसका यूज़ करें तो उनकी संतान गोरी पैदा होती है। इस आंतरिक प्रयोग के साथ अपने अनुकूल कोई बाह्य प्रयोग भी जो आपको अच्छा लगता है, जो आपकी स्किन को सूट करता है, वो आप अपना सकते हैं। नींबू और संतरे का रस मिलाकर शरीर और चेहरे पर लगाने से मैल साफ होता है और चेहरे की जो रंगत है वो सुधरती है। नींबू, आंवला और संतरे का रस दही में मिलाकर चेहरे तथा शरीर की त्वचा पर लगाकर मालिश करें और सूखने पर धो दें या स्नान कर लें। यह त्वचा को निखारने का बहुत ही अच्छा नुस्खा है। इसे आप कुछ दिनों तक नियमित प्रयोग करेंगे, डेली यूज़ करेंगे तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा।
स्नान से कुछ समय पहले लगभग 100 ग्राम मिट्टी किसी कटोरे में पानी में डालकर भिगो दें। मिट्टी गल जाए तो मसल कर पानी में एक रस कर लेप सा बना लें और इसे शरीर में साबुन की तरह मल कर लगाएँ। इसके बाद स्नान कर लीजिए और साफ तौलिए से शरीर को पोंछ लीजिए। मिट्टी का ये यूज़ आपकी स्किन को एकदम स्वच्छ बनाएगा, सॉफ्ट बनाएगा और ग्लो ग्लोइंग बनाएगा। मिट्टी खेत में खा साफ जगह से एक फुट गहराई से खोद कर लेनी चाहिए। आप जब रात को सोने जाते हैं तो हाथ, पैर, मुंह आदि को अच्छी तरह धोकर पोंछ लीजिए। इसके बाद ग्लिसरीन, गुलाब जल बराबर मात्रा में मिलाकर ऊपर से थोड़ा सा नींबू का रस डाल दें। इसे हाथ, पैर और चेहरे पर मलें। इससे त्वचा स्वस्थ और चमकदार बनी रहेगी। चुकंदर का रस, टमाटर का रस और पिसी हल्दी, इनको four is to four is to one मतलब चार जो चार चम्मच चुकंदर का रस और टमाटर का रस ले लीजिए और एक चम्मच पिसी हल्दी ले लीजिए। इसके अनुपात में मिलाकर मलने से त्वचा का सांवलापन कम होता है। अगर आपको गर्मियाँ जब होती है तो घमौरियों से परेशान रहते हैं तो बंद गोभी के रस में, बंद गोभी यानी कि पत्ता गोभी के रस में गुलाब जल मिलाकर लगाइए, इससे आपको राहत मिलेगी। दूध की मलाई और टमाटर का रस समान मात्रा में मिलाकर लेप करके लगभग आधे घंटे बाद धो दीजिए। इससे चेहरे के काले दाग धब्बे दूर होंगे। गौमूत्र, बेसन, पिसी हल्दी और मुल्तानी मिट्टी, इन सभी को समान मात्रा में लेकर गाढ़ा लेप बनाइए। इससे चेहरे से पूरे शरीर पर लगाइए और 15 मिनट बाद धोकर गुनगुने पानी से स्नान कर लीजिए। यह प्रयोग अगर आप डेली कुछ दिनों तक करते रहेंगे तो इससे आपके शरीर का जो रंग है वो निखर उठेगा और जो आपकी स्किन है वो एकदम कांतिपूर्ण हो जाएगी। कच्चे या गुनगुने दूध में रुई का फाहा भिगोकर चेहरे तथा शरीर के विभिन्न अंगों की त्वचा पर हल्के हल्के फेरिए। लगभग आधा घंटे बाद ताजे या गुनगुने पानी से धो दीजिए। जो भी दाग धब्बे झुर्रियां हैं वो मिट जाएंगे और आपके चेहरे, आपकी जो स्किन है वो एकदम स्निग्ध होएगी। एक कटोरी में दूध लेकर इसमें चौथाई नींबू निचोड़ दीजिए। जब दूध फट जाए तो इसे चेहरे के साथ साथ शरीर के अन्य अंगों पर धीरे धीरे मलिए और कुछ देर बाद इसे धो दीजिए या स्नान करना चाहे तो स्नान कर लीजिए। इससे त्वचा में सॉफ्टनेस आती है और आपकी जो स्किन है वो कांतिमय हो जाएगी। साढ़े तीन सौ पान, ग्राम पानी में साठ ग्राम इमली भिगोकर फूलने दें। तत्पश्चात उसे मसल कर लेई सा बनाकर शरीर पर मलें और पंद्रह बीस मिनट बाद इसे रखकर स्नान कर लीजिए। कुछ दिनों में आपके जो चेहरे का जो कलर है उसमें सुधार होने लगता है। इससे झाई, दाग, धब्बे भी ठीक होते हैं। गर्मियों में एक दो दिन नागा करके तीन चार सप्ताह तक ये प्रयोग करके जरूर देखिए। यदि बरसात और गर्मी के दिनों में घमौरियों की समस्या से आप को बहुत प्रॉब्लम हो रही है तो बाह्य उपचार के साथ एक गिलास जौ के पानी में एक नींबू निचोड़ कर पिए। यदि दिन में दो बार ऐसे कुछ दिन तक पियेंगे तो आपको घमौरियों से बहुत जल्दी छुटकारा मिल जाएगा।
जौ हल्का सा भून कर पीस लीजिए और इसमें थोड़ी हल्दी और कुछ बूंदे सरसों का तेल मिलाकर उपटन की भांति आप इसे अपने चेहरे पर लगाइए और शरीर पर लगाइए। त्वचा में धीरे धीरे इससे आपके निखार आने लगेगा। आंवला व सेब का मुरब्बा दोनों का नियमित रूप से प्रातः सेवन करते रहने से त्वचा की खुश्की दूर होकर कांतिमान बनती है। ताजे पानी में तुलसी की पत्तियाँ और गुलाब के फूल की पंखुड़ियाँ डालकर कुछ देर पड़ा रहने दीजिए। इसके बाद इस पानी से अगर आप स्नान करेंगे तो आपके शरीर में एकदम फ्रेशनेस आ जाएगी, एकदम ताजगी आ जाएगी। सर्दी के दिनों में जैतून के तेल में थोड़ा सा नमक मिलाकर शरीर में मालिश करने से त्वचा सॉफ्ट बनती है और निखार आता है। नारियल के पानी में मलाई मिलाकर त्वचा पर मलने से दाग धब्बे मिटकर त्वचा की मुलायमियत बढ़ती है। चंदन पीसकर त्वचा पर लगाने से त्वचा की चमक बढ़ती है। आज के लिए इतना ही दोस्तों। आ, हम कैसे अपने हाथ पैरों की देखभाल कर सकते हैं सर्दी के मौसम में, ये हम आ, इस पर हम डिस्कस करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए नमस्कार।